Welcome to Bollywoodwallah I am Sonup दोस्तों Dont Kill Me नाम का एक नया इटालियन फ़िल्म देखा मैंने नेटफ्लिक्स पर। दोस्तों, बहुत ही अजीब फ़िल्म है यार वेरी वियर्ड फ़िल्म इसमें ना जो मेन लड़की है Mirta played by this actress called Alice वो मर जाती है और उसके बाद रिसरेक्ट होती है। और मतलब वापस जीवित होती है। तो रिसरेक्शन होने के बाद वो पूरा शैतान बन जाती है मॉन्स्टर बन जाती है वैम्पायर जैसा बन जाती है, सबका खून चूसने लगती है अटैक करती है लोगों को इधर इधर से खून वून चूसता है। वो जो वैम्पायर्स करता ना तो वैसे बन जाती है। अभी इनको ओवर डेड बोलते हैं मतलब जो मरने के बाद रिसरेक्ट होते हैं, उनको ओवर डेड बोलते हैं और ओवर डेड को हंट करते हैं एक पर्टिकुलर सेक्ट क्या बेन बेन एंड डैनी करके कोई एक सेक्ट है। तो अब ये लड़की जो है वो दूसरे एक लड़की को भी मिलती है जो भी ओवर डेड है। अब उन लोग किस किस को अटैक करता है क्या क्या होता है फ़िल्म में, और फिर उसके बाद ये बेन एंड डैनी जो है, क्या लोग ये ओवर डेड को हंट कर पाते कि नहीं, या फिर ये लड़की जो है ओवर डेड क्या वो बेन एंड डैनी से बच पाती है कि नहीं, या बेन एंड डैनी से फाइट करती है कि नहीं, यही सब चलता है फ़िल्म में। मतलब बहुत ही अजीब लगा यार। तो उतना कुछ मजा आया नहीं, और बीच बीच में चुम्मा चाटी वगैरह नंगापन बहुत है उसमें। तो कुल मिला के फ़िल्म का कहानी कुछ उतना मेरे को एंगेजिंग बिल्कुल लगा नहीं यार, कुछ ग्रिपिंग विपिंग लगा नहीं। मतलब अगर आप हॉरर पैदा करने के उम्मीद से आपने बनाया तो हॉरर भी बिल्कुल था नहीं, और ना वो you know vampire वाला सीन में भी कुछ उतना ज्यादा you know engaging factor नजर नहीं आया, मजा बिल, बिल्कुल नहीं आया, ना हॉरर कुछ नजर आया उसमें। तो कुछ भी ऐसा फ़िल्म में बांधे नहीं रखा मुझे यार। हाँ, वो लड़की जो है Mirta, played by this actress Alice, Alice Pagani सब कुछ उनका नाम है, बहुत ब्यूटीफुल लगती है यार। उन्होंने एक्टिंग अच्छा किया है, सुंदर परफॉर्मेंस दिया, सुंदर दिखती भी है, बट स्क्रिप्ट स्टोरी कुछ मेरे को उतना एंगेजिंग या ग्रिपिंग या थ्रिलिंग लगा नहीं यार। तो बहुत ही ठंडा एवरेज लगा। I am going with 1.5 stars for this film. Italian film है, इंग्लिश लैंग्वेज भी है, सबटाइटल्स भी है। तो अगर आपने देखा है तो मुझे लिख कर बताना आपको ये फिल्म कैसे लगा। चलिए, फॉर द मोमेंट टाटा।